दोस्तों चलिए आज हम जान लेते हैं कि टीबियेस के स्पोर्ड वाइक और स्टार सीटी वाइक का स्टार्टिंग को एल को कैसे चेक किया आता है अगर करंट ना बने प्लग वाले तार में करंट नहीं बन रहा है तो आप डिरेक्ट यहां से कैसे चेक करेंगे बिना खोले आपको चेक करना है तो इसे चेक करने का दो तरीका होता है इसे चेक करने का दो तरीका होता है एक होता है मल्टी मीटर का और दूसरा होता है यहां पर तार लगा के चेक करना तो दोनों चीजों से मैं आपको चेक करके दिखाता हूं कि अंदर का जो स्टार्टिंग कोईल ह वो खराब है या फिर चैई है जिसके मैं आपको दिखा पा रहा हूं यह एक सॉकेट है इसका इस नहीं कि सॉकेट है यह पिकप कोयल का और श्टारिंग कोयल का जो तार होता है इसमें लाल वाला तार होता है इस लाल वाले तार को चेक करना है और साथ में जो पाला वाला है यह अर्थिंग के लिए बॉड़ी अर्थिंग के लिए है चलिए हम इसे दोनों तरीके से चेक करते हैं इसको एक तार हमें लगाना है यहाँ पर इसलाल वाले तार में हमें यह इसे के से लगाना है और बॉडी में तेट करके देखना है कि दूरा समरने वे तो यहां पर करेंट शो कर रहा है अब दूसरा तरीका में इस मेल्टी मीटर के जरिये से आपको बताना जा रहा हूं तो यह मेल्टी मीटर का जो यह बटन होता है हमें यहाँ पर रखना है और हम इसे लाल वाले को हम लाल वाले में लगाएंगे और दूसरे को हम इस बटने काला वाले में लगाएंगे यहाँ पर यह नम्मर शो कर रहा है अब मैं आपको दूसरा कोयल दिखाता हूं जो इसका पहले वाला कोयल है कि यह खराब कोयल है मैं इसे चेक करके दिखाता हूं कि अगर देख सकते हैं यहाँ पर नम्मर कोई भी चो नहीं कर रहा है इससे पहले चलता है कि यह कोयल खराब है और अंदर में जो लगा हूँ है तो इस तरीकर दिख कर सकते हैं अगर कोयल खराब होगा तो नम्मर सो नहीं करेगा तो नम्मर सो करेगा देड़ सो लंसम